Hey guys, welcome back to our YouTube channel YONEEK CLASSES। तो आज मैं आप सभी के सामने जो हूँ बताऊंगी, आज हम फिर से आए हैं EMRS को लेकर। देखो, इसको लेकर जो है बहुत बातें हो रही हैं और आप सभी कैसे पीछे रह सकते हैं। तो आप सभी जो हैं, आप सभी को पता होगा हमारे यूट्यूब चैनल पर जो है D triple S B T G T social science की तैयारी करवाई जाती है और आगे भी होगी। और इसी के साथ साथ जो आपका एकलव्य स्कूल है EMRS, उसको लेकर भी मैं जो हूँ यहाँ पर वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आज आप सभी को बताना चाह रही हूँ कि इसमें वैकेंसीज आने वाली है, नोटिफिकेशन आ चुका है और जल्द ही आपकी वैकेंसीज आ जाएंगी। तो फिर देर किस बात की है, तैयारी स्टार्ट करने से पहले आपको ये वीडियो देखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि इसमें मैं आप सभी को बताने वाली हूँ एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है वो क्या है, यानी कि कौन कौन सी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपके पास होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है जो एसएसटी है, सोशल साइंस है, उसमें जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो है उसको लेकर जो है मांगते हैं कि ये सब्जेक्ट नहीं होंगे तो आप जो है एलिजिबल नहीं है एसएसटी के लिए। तो इसको भी जो है इम्पॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर, और इसी वजह से काफ़ी कैंडिडेट्स जो है बाहर हो जाते हैं हमारे एसएसटी के उसमें से। तो इसको भी लेकर आज हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कितनी आपकी जो वैकेंसीज रहने वाली है। अब देखो, यहाँ पर इतनी सारी वैकेंसीज को देखकर बच्चों के जो होश है वो ठिकाने पे नहीं लग रहे हैं कि इतनी ज़्यादा वैकेंसीज आने वाली है, और ये काफ़ी ज़्यादा है हद में। सही में अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हैं, पर आप इस बात को समझ लीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी को बिल्कुल सच्ची बातें बताई जाती है, जो सही है और बिल्कुल लॉजिकल जो होती है वो बातें बताई जाती है, जो लॉजिकल जो फैक्ट्स होते हैं वो बताए जाते हैं। अब इतनी की इतनी वैकेंसी जो है आपकी ओनली जो है वन सब्जेक्ट की नहीं आने वाली है, ये बात आप ध्यान रख लीजिए, ठीक है। एक सब्जेक्ट की इतनी वैकेंसीज नहीं आएंगी, तो फिर ये वैकेंसीज यहाँ पर लिखने का मतलब क्या है। और कुछ कुछ जो यूट्यूबर्स है वो क्या बता रहे हैं कि बारह जो है हर स्कूल में बारह टीचर जो है वो होंगे, ऐसा इन्होंने कहा है। पर यहाँ पर जो है हर जो यूट्यूबर्स कुछ हैं वो ये बता रहे हैं कि इसको इसके साथ इंटू कर लो और उतनी आपकी टोटल वैकेंसीज निकल के आ जाएंगी। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये समझ लो बात। आपको जो है ये ध्यान रखना है, बारह जो टीचर्स होंगे, यानी कि आपके स्कूल में जो है यहाँ पे टोटल छः सब्जेक्ट दे रखे हैं और ये टोटल छः सब्जेक्ट के जो है आपके यहाँ पर बारह टीचर्स होंगे, यानी कि एक सब्जेक्ट का यहाँ पर आपका जो है एक स्कूल में दो टीचर जो होंगे वो रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से कुछ है। अब देखो यहाँ पर जो आपकी जो एसएसटी है, एक टीजीटी जो वैकेंसी, एक टीजीटी जो सब्जेक्ट है उसकी टोटल वैकेंसी आपकी जो है इतनी चली जाएगी, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, यानी कि एक हज़ार से भी ज़्यादा या फिर कह सकती हूँ चौदह सौ अस्सी जो वैकेंसी है वो जाने वाली है। इससे भी ज़्यादा हो सकती है, थोड़ी सी कम भी हो सकती है, ऊपर नीचे हो सकता है। अब हम बात करते हैं जो tgt sst का जो हमारा जो एजुकेशन है वो कौन कौन सी होनी चाहिए। और यहाँ पर जो आप देख ही सकते हैं आपकी जो सैलरी है वो किस तरीके से इतनी रहेगी। ग्रुप बी की नौकरी है, लेवल सेवन जो सैलरी है वो आपको मिलेगी, आपको पे होगी। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपका जो है अगर आपके पास एसएसटी है तो आप जो है इस वीडियो को देख सकते हैं। एसएसटी में आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए यहाँ पर बताया गया साफ तौर से। देखो जो आपके पास जो एसएसटी है तो उसके लिए बताया गया है कि कौन कौन से सब्जेक्ट जो है यहाँ पर कंपलसरी है, ठीक है। तो पहले ही यहाँ पर बता रखा है the candidate should have study any of the two subjects of the following subject, यानी कि दो सब्जेक्ट होने चाहिए कॉम्बिनेशन में ग्रेजुएशन लेवल पर। यानी कि आपके जो है जिसको ये डाउट रहता है कि बीएड में कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए, तो बीएड जो है किसी भी सब्जेक्ट से चल सकती है, बट अगर आपके पास एसएसटी से बीएड है तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना वो एक जो है आपका आ, वो अदर है। पर आपको जो है यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो बीए के जो सब्जेक्ट होंगे यानी ग्रेजुएशन के जो सब्जेक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके यहाँ पर, उन्हीं को लेकर आपका कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट यहाँ पर बनने वाला है और उन्हीं से आप सभी जो हैं सिलेक्ट होंगे। अगर मान लो आपने जो है फॉर्म फिल कर दिया, एग्जाम पास कर लिया, सब कुछ कर लिया, और फिर आपके जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उस टाइम पर अगर आपके कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट नहीं मिलते हैं तो आपको बाहर कर दिया जाता है, डिसक्वालीफाई कर दिया जाता है। तो ये गलती नहीं करनी है, बेकाम की मेहनत नहीं करनी है। अगर सब्जेक्ट्स नहीं है आपके पास है ये तो आपको जो है ये बात समझनी होगी। अब देखो इन्होंने कहा है, पहले इन्होंने कहा है हिस्ट्री के साथ या तो आपके पास ज्योग्राफी हो, ठीक है, यहाँ पर स्लैश लगा दिया इन्होंने, ज्योग्राफी नहीं है तो इकोनॉमिक्स हो, इकोनॉमिक्स नहीं है तो पॉलिटिकल साइंस हो। यानी कि हिस्ट्री जो है सब्जेक्ट हो अगर आपके पास है ग्रेजुएशन में तो ये सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट जो है हिस्ट्री के साथ होना चाहिए इन सारे सब्जेक्टों में से, ठीक है, ज्योग्राफी में से, इकोनॉमिक्स में से, पॉलिटिकल साइंस में से। मानो आपके पास हिस्ट्री ही नहीं है, ज्योग्राफी जो आपके ग्रेजुएशन है उसमें हिस्ट्री ही नहीं है आपके पास, तो क्या होगा, तो आपके पास ज्योग्राफी होनी चाहिए। यानी कि मतलब साफ यहाँ पर निकल के आता है जो केवीएस का जो आ, हम कह सकते हैं जो एजुकेशन जो क्वालिफिकेशन करने के लिए जो एजुकेशन का जो क्राइटेरिया उन्होंने बता रखा है एज it is वही यहाँ पर है, पर थोड़े बहुत चेंजेस हैं मैं आपको बताऊँगी। देखो या तो आपके पास हिस्ट्री होनी चाहिए, अगर मैं सिंपल अर्थों में बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइड में आपको बता रही हूँ, या तो आपके पास जो है हिस्ट्री होनी चाहिए या आपके पास ज्योग्राफी होनी चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर हिस्ट्री ज्योग्राफी में से कोई भी ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट है नहीं रहा है तो आप जो है इस वैकेंसी के लिए नहीं है, ठीक है। तो हिस्ट्री या ज्योग्राफी में से कोई ना कोई एक सब्जेक्ट तो होना चाहिए। अब उसके साथ एसएसटी का दूसरा सब्जेक्ट होना चाहिए आपके पास, समझ रहे हैं बात, या तो ये ऊपर वाला आपके पास हो या फिर ये नीचे वाला आपके पास हो, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो हिस्ट्री हो या फिर ज्योग्राफी हो, अगर हिस्ट्री है तो उसके साथ जो इन्होंने एसएसटी के जो अदर सब्जेक्ट बताए हैं कौन कौन से, ऐसा नहीं है यहाँ पर साइकोलॉजी आ जाएगी, नहीं, यहाँ पर जो मेन सब्जेक्ट बताए हैं एसएसटी के वो होने चाहिए, जिसमें ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है और पॉलिटिकल साइंस है। इस तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट होगा अगर आपके पास तो आप जो है क्वालिफाई कर जाएंगे, यानी कि आप जो है इस जो क्राइटेरिया है इसको क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है ओनली। अब बात आती है कितने सालों तक हिस्ट्री पढ़नी चाहिए या फिर कितने सालों तक ज्योग्राफी पढ़ी हो या फिर कितने सालों तक ये अदर सब्जेक्ट पढ़े हुए होने चाहिए, उनको लेकर भी इन्होंने बताया है। तो देखते हैं हम, यहाँ पर इन्होंने कहा है कि हमें जो है देखिए इन, इन्होंने यहाँ पर बताया है, इन अदर वर्ड्स कैंडिडेट, जो कैंडिडेट है उसके पास क्या होना चाहिए, कोई भी दो सब्जेक्ट होने चाहिए, हिस्ट्री और geography, economics, political science, in which, इनमें से जो मेन है आपके हिस्ट्री ज्योग्राफी, वही बात बोल रखी है, हिस्ट्री ज्योग्राफी जो है उन दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। इसका मतलब साफ तौर पे पहले ये समझ लो, अगर आपके पास हिस्ट्री है और आपने ज्योग्राफी भी पढ़ रखा है तो भी आप क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर आपके पास हिस्ट्री है और आपने जो है पॉलिटिकल साइंस पढ़ रखा है तो भी क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर हिस्ट्री है आपके पास और आपने इकोनॉमिक्स पढ़ रखा है तो भी आप क्वालिफाई कर जाएंगे। मतलब हिस्ट्री मेन है। अगर किसी के पास हिस्ट्री नहीं है तो फिर, फिर आपके ग्रेजुएशन में ज्योग्राफी होना चाहिए। ज्योग्राफी प्लस हिस्ट्री भी कॉम्बिनेशन बन सकता है, ज्योग्राफी प्लस आपका पॉलिटिकल साइंस भी जो है वो बन सकता है कॉम्बिनेशन में, और ज्योग्राफी प्लस आपका जो है, आ, कौन सा रह गया, ज्योग्राफी प्लस इकोनॉमिक्स हो गया, वो भी बन सकता है। इसके साथ साथ आपका जो यहाँ पर और भी जो सब्जेक्ट बता रखी है, देखो ज्योग्राफी के साथ और भी जो इकोनॉमिक्स हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, ये तीनों जो सब्जेक्ट है इनमें से आपके पास चॉइस होगी अगर आपके पास ज्योग्राफी है तो, यानी कि आपके पास हिस्ट्री और ज्योग्राफी में से एक सब्जेक्ट कंपलसरी है, अगर नहीं है तो आप जो है इसके लिए नहीं है, ठीक है। तो अब ये बात इन्होंने यहाँ पर साफ तौर पर बता दी है। इसके बाद ये फर्स्ट वाला रूल अगर आप फॉलो आपके जो है कंप्लीट हो रहा है तो सेकेंड वाले इस पर आते हैं। इसमें कहा है इन्होंने, history geography as above should have been studied for all three years. साफ साफ बता दिया इन्होंने कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी जो है तीनों के तीनों साल पढ़ी हुई होनी चाहिए। यदि आप हिस्ट्री से, यानी कि हिस्ट्री से आपने ग्रेजुएशन की है और उसके साथ कॉम्बिनेशन में एसएसटी का अदर सब्जेक्ट रख रहे हैं, तो इन्होंने साफ तौर पे बताया है कि हिस्ट्री जो है तीन साल पढ़ी हुई होनी चाहिए, यानी कि पूरी ग्रेजुएशन में हिस्ट्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि मैंने जो है मैम पाँच सेमेस्टर पढ़ी है पर सिक्स सेमेस्टर में मेरे पास हिस्ट्री नहीं थी, ये चीज़ नहीं चलेगी। पूरे तीन ईयर मतलब तीन ईयर, ठीक है। इसी तरीके से ज्योग्राफी में भी है, अगर ज्योग्राफी को लेकर आप कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट बना रहे हैं तो ज्योग्राफी भी पूरे तीन साल पढ़ी हुई होनी चाहिए। एक भी सेमेस्टर में ऐसा नहीं होना चाहिए कि ज्योग्राफी आपके पास ना हो, पूरे तीन जो साल है उसमें आपके पास होनी चाहिए ज्योग्राफी, और जितने सेमेस्टर हैं उन सारे सेमेस्टर में आपके पास जो है ज्योग्राफी और हिस्ट्री, अगर इन दोनों में से कोई भी एक ले रहे हैं तो वो होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। ये चीज़ इन्होंने बता दी। अब इन्होंने कहा था कि कॉम्बिनेशन में या तो हम हिस्ट्री प्लस कोई अदर जो एसएसटी सब्जेक्ट है उसको कंबाइन करके बनाएं कॉम्बिनेशन, या फिर इन्होंने कहा था ज्योग्राफी प्लस हम कोई दूसरा सब्जेक्ट लेकर बनाएं। तो जो दूसरा सब्जेक्ट हो गया एसएसटी का जो इन्होंने मेंशन किया है ऊपर, वो कितने टाइम पढ़ा हुआ होना चाहिए, तो वो इन्होंने बताया है कि दो साल पढ़ा हुआ होना चाहिए। यानी कि ये जो आपका मेन सब्जेक्ट आपको यहाँ पर लेना है ये तो थ्री इयर्स होना चाहिए, कंपलसरी है, ठीक है। और ये दूसरा सब्जेक्ट आपका टू इयर्स कंपलसरी है। अगर तीन साल है दूसरा सब्जेक्ट तो भी अच्छी बात है, पर दो साल से कम नहीं होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखनी है। सिंपल बात है, बिल्कुल सिंपल, मैंने अर्थों में आपको बता दिया है। अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं इन्होंने क्या बोला है। इन्होंने बोला है the candidate should have study history, economics, political science in any of the two years. वही चीज़ बता रखी है एज it is, बिल्कुल थोड़ा सा इन्होंने लेंथी करके बताया है हमें। अब देखो इन्होंने कहा है अगर किसी ने ऑनर्स कर रखा हो, ठीक है, अगर किसी ने ऑनर्स कर रखा है, मानो इन्होंने कहा इकोनॉमिक्स में ऑनर्स कर रखा है या फिर पॉलिटिकल साइंस में ऑनर्स कर रखा है, are not eligible for the post of TGT social science. यानी कि अगर किसी ने ओनली, मानो मैंने जो है बीए में अगर मैंने कर लिया पॉलिटिकल साइंस से ऑनर्स कर लिया है और तीनों साल मेरे पास पॉलिटिकल साइंस रहा है, ना तो मेरे पास हिस्ट्री रहा ना ही ज्योग्राफी रहा, तो मैं जो हूँ इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हूँ। सिंपल इसमें बताया है। अगर फिर भी अगर कंफ्यूजन हो जाती है, मैंने हर तरीके से आपको समझाया है, फिर भी अगर कहीं पर कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में, आप सभी के लिए कमेंट बॉक्स जो है ओपन कर रखा है, आप सभी कमेंट करके मुझसे अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। अब देखो यहाँ पर बताया है इन्होंने, और इन्होंने कहा है रीजनल लैंग्वेज जो है आपको उसमें जो है इन्होंने चॉइस दी है, concern regional language as a subject, ठीक है, या तो आपके पास सब्जेक्ट के तौर पर हो या फिर इलेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पर तीन ऑल थ्री ईयर्स जो है आपके डिग्री कोर्स में होनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ इन्होंने बोली है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है ये सॉरी ये जो है आपका नेक्स्ट वाला आ जाता है, ये जो एसएसटी का नहीं है, एसएसटी का यहीं तक का था, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी। अब देखो इन्होंने जो है फिर नीचे यहाँ पर मेंशन किया है कि आपके पास बीएड की जो डिग्री है वो होनी चाहिए, ठीक है, इन्होंने बताया है। एक तो हमारे पास क्या है, सीटेट क्लियर होना चाहिए, और सीटेट कौन सा होना चाहिए, सीटेट पेपर टू जो होता है ना वही होता है टीजीटी के लिए, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है बीएड की जो डिग्री है वो आपकी जो है होनी चाहिए, मस्ट है। बीएड नहीं कर रखी तो कैसे करोगे, तो यानी ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट हो गई कंपलसरी, प्लस में बीएड की डिग्री हो गई आपकी, और प्लस में आपका जो सीटेट का जो एग्ज़ाम है वो आपका क्वालिफाई होना चाहिए। फिर इन्होंने कहा है कोई ना कोई एक जो आपको लैंग्वेज है वो आनी चाहिए, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे हिंदी हो, चाहे रीजनल लैंग्वेज हो, ठीक है, ये बात आपको यहाँ पर इन्होंने कही है। अब देखो यहाँ पर कहा है इन्होंने BEd degree not applicable for four years integrated degree course as mention in subject clause. तो यहाँ पर इन्होंने कहा बीएड डिग्री जो है एप्लीकेबल नहीं होगी चार साल की जो इंटीग्रेटेड डिग्री है उसके उसमें, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पर जो है इन्होंने पीरियड फॉर, फिर ये हमारे काम का नहीं है नीचे का, हमारा जो एलिजिबिलिटी रूल था वो इतना ही था, तो बात समझ में आ गई होगी आखिरकार आप सभी को कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन किस तरीके से बन रहा है यहाँ पर और कौन कौन सी चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। जो हिस्ट्री है, ठीक है, दोबारा से बता रही हूँ, हिस्ट्री जो है या फिर ज्योग्राफी है, इन दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट तीनों के तीनों साल पढ़ा हुआ होना चाहिए, और फिर इनके साथ कॉम्बिनेशन में एक और एसएसटी का सब्जेक्ट होना चाहिए जो इन्होंने मेंशन किया है। ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस में से कोई एक सब्जेक्ट जो है आपका कॉम्बिनेशन में यहाँ पर होना चाहिए और वो दो साल तक पढ़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है, ये बात इन्होंने यहाँ पर कही है। और फिर आपको जो है सीटेट जो है आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए, बीएड की डिग्री होनी चाहिए आपके पास।
और यहाँ पर जो है यही चीज़ बताई है और आपको जो है इंग्लिश, हिंदी और रीजनल जो लैंग्वेज है उनमें से कोई एक लैंग्वेज आनी चाहिए। तो अब देर किस बात की, तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि देखो जैसे ही जो है फॉर्म फिल होने स्टार्ट हो जाएंगे, नोटिफिकेशन आ जाएगा वैकेंसी का, तो टाइम नहीं रहेगा। तो इसीलिए कह रही हूँ पहले से ही तैयारी में लग जाओ। और इसकी जो इनकम है वो काफ़ी अच्छी सैलरी है और ये के वी और डी ट्रिपल एस बी की तरह ही है ये भी EMRS स्कूल। तो अब जो है देखो तब से आप कह रहे थे वैकेंसी नहीं आ रही, वैकेंसी नहीं आ रही, कब वैकेंसी आएगी, तो आ चुकी है वैकेंसीज। अब के वी एस में जो गलती करके रह गए हो वो गलती यहाँ पर नहीं करनी है, अपना पूरा फोकस करना है। अब जो हम मिलेंगे नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें, और आप सब्सक्राइब कर सकते हैं TGT SOCIAL SCIENCE की तैयारी करने के लिए YONEEK CLASSES को, और लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों में, और Telegram group को कर लीजिए ज्वाइन, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। Thank you for watching this video.